दोस्तों, मंगलवार की रात दो लौंग जला दे यहाँ, बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। दोस्तों, मंगलवार की रात सिर्फ दो लौंग यहाँ जला दे, बड़े से बड़ा दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेक देगा। साथ ही साथ आपके जीवन की सभी परेशानियां हो जाएंगी खत्म और भगवान बजरंग बली का सदैव आपके ऊपर रहेगा आशीर्वाद। जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं मंगलवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण उपायों के बारे में। दोस्तों, सनातन धर्म में लौंग को बहुत पवित्र माना गया है। पूजा पाठ आदि के चीजों में लौंग का विशेष महत्व होता है। लौंग का प्रयोग स्वाद और स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होने के साथ-साथ ज्योतिषी उपायों में भी कारगर माना गया है। लौंग का प्रयोग पूजा के अलावा तंत्र मंत्र में भी किया जाता है, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। अपनी किस्मत को बदलने और सपनों को पूरा करने के लिए आप भी चाहे तो लौंग के प्रचलित टोटके उपाय आजमा सकते हैं। वैसे तो आपको स्पष्ट कर दे कि इन उपायों का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। ये वो उपाय है जिन्हें परंपराओं में आजमाते आए हैं। जी हाँ दोस्तों, लौंग का सबसे पहला उपाय, घर से आप नकारात्मक ऊर्जा को कैसे दूर करें और घर में सुख शांति और समृद्धि कैसे लाए। जी हाँ दोस्तों, उसके लिए आप घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर करने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि आपको अपने घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होने नहीं देना है। इसके लिए आप लौंग का आसान सा उपाय आजमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको मंगलवार की रात आपको दो लौंग ले लेनी है, एक कपूर की टिकिया ले ले और एक इलायची ले ले, उसे जला ले। जब इनकी अग्नि की लपटें उठने लगे तो इसे सभी कमरों में घुमाए। इससे जब वो पूरी तरह से जल जाए, इसके जलने के बाद इसकी राख को मुख्य द्वार पर फैलाए। चाहे तो आप राख को जल में मिलाकर मुख्य द्वार पर छींटे मार दे। इससे घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है, नकारात्मक ऊर्जाओं का नाश हो जाता है। घर में मुख्य द्वार पर सकारात्मक ऊर्जा भरपूर रहेगी और आपके घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा का वास रहेगा। और साथ ही साथ जिन लोगों के कुंडली में राहु केतु की स्थिति अनुकूल नहीं है, उन्हें मंगलवार के दिन लौंग का दान करना चाहिए, जिससे राहु केतु की स्थिति अच्छी रहती है।
और अगर आप दान करना चाहे और आपका दान कोई नहीं ले रहा तो आप इसे मंगलवार के दिन हनुमान जी के चरणों के पास रख दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, इस उपाय को अगर आप लगातार 11 मंगलवार तक करोगे तो राहु और केतु का बुरा प्रभाव समाप्त हो जाएगा। साथ ही घर में खुशहाली और आनंद के लिए लौंग का पौधा भी आप लगा सकते हैं। लौंग की कुछ कलियां साथ में रखने से भी आपको फायदा होगा। इससे नज़र दोष से मुक्ति मिलती है और साथ ही साथ किसी ने आपके पास से पैसा उधार लिया है और वह नहीं लौटा रहा, लौटाने में आनाकानी कर रहा है, तो उससे विवाद करने की बजाय लौंग का उपाय आप आजमा सकते हैं, जिससे आपका धन जल्द से जल्द आपको वापस मिल जाएगा। आपको करना क्या है, आपको मंगलवार की रात एक कपूर की टिकिया ले ले, आपको दो लौंग ले लेने हैं, दो लौंग ले ले या फिर 21 लौंग ले लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा ले लीजिए। और भगवान बजरंगबली का ध्यान करते हुए हवन करे घर में। साथ ही साथ भगवान बजरंगबली से प्रार्थना करे कि जिसे भी आपने पैसा दिया है वह जल्द से जल्द वापस हो जाए। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार हवन करने से और भगवान बजरंगबली का स्मरण करने से आपने जो उधार पैसा दिया है वो जल्द से जल्द वापस हो जाएगा। बड़े से बड़े दुश्मन भी घुटने टेक देंगे। मान लीजिए अगर आपका कोई कार्य पूरा नहीं हो रहा तो आप इस उपाय को आजमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी ज़रूरी काम से जा रहे हैं तो घर से निकलते समय दो लौंग अपने मुख में रख ले। जी हाँ, यकीन मानिए, जहां आप इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं वहां लौंग के अवशेषों को फेंक दे निकालकर और अपने इष्ट देव का स्मरण करते हुए इंटरव्यू के लिए जाए और मन ही मन भगवान बजरंगबली का स्मरण करे। जी हाँ दोस्तों, तंत्र शास्त्र के अनुसार इस उपाय को आप करें तो कार्यों में सफलता मिलती है। जो इंटरव्यू दिया है उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपको कोई आर्थिक समस्या हो रही है, आर्थिक परेशानी चल रही है, धन संबंधी कोई परेशानी चल रही है, आपकी स्थिति ठीक नहीं चल रही है, तब आप क्या करेंगे? तो आप लौंग ले लीजिए, दो लौंग ले ले और साबुत लौंग लीजिए, टूटी फूटी बिल्कुल भी ना हो।
और उस लौंग को हमेशा आपको काले धागे में बांधकर अपने गले में पहन लेनी है या फिर लाल कपड़े में बांधकर अपने आसपास के हनुमान मंदिर में रख आइए। अगर आप पहनते नहीं है तो किसी भी हनुमान मंदिर में रख आइए। जी हाँ दोस्तों, ऐसा करने से जल्द से जल्द आपकी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएगी, घर में बरकत होने लग जाएगी, धन संबंधित परेशानी दूर हो जाएगी। दोस्तों, साथ ही अगर आप चाहते हैं कि बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक दे आपके सामने, तो दोस्तों दुश्मन तो सभी के होते हैं, अपने भी होते हैं, पराये भी होते हैं, मतलब शत्रु तो सबके होते ही है। आपको परेशान करते हैं, आपके कार्यों में बाधाएं डालते हैं, तब क्या करेंगे? आप दो लौंग ले लीजिए, साथ ही साथ आप कपूर की टिकिया ले लीजिए और एक इलायची ले लीजिए और इनको जला दीजिए अपने घर के पश्चिम दिशा की ओर। अपने घर के पश्चिम दिशा की ओर जला दीजिए और फिर आप इसे बाहर फेंक दीजिए। लेकिन शत्रु का नाम लेकर जलाइएगा, ध्यान रखिए। जितने भी शत्रु है आप चाहे उतने लौंग ले सकते हैं। अगर मान लीजिए एक से ज़्यादा शत्रु है तो आप उससे ज़्यादा लौंग ले सकते हैं, एक से ज़्यादा लौंग ले सकते हैं, दो से ज़्यादा। तो शत्रु का नाम लेकर लौंग को जला दे, फिर देखिए शत्रु कैसे शांत रहते हैं, आपके सामने घुटने टेक देंगे। बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। तो ये लौंग का अद्भुत प्रयोग जरूर करिएगा, बहुत ही चमत्कारिक, बहुत ही लाभकारक रहेगा। या फिर आप चाहते हैं बड़े से बड़ा दुश्मन घुटने टेक दे तो आप हनुमान जी के मंदिर के सामने भी आप दो लौंग जला सकते हैं और जितने भी आपके शत्रु है आप हनुमान जी से प्रार्थना करें तो भगवान बजरंगबली आपको आपके शत्रुओं से छुटकारा जरूर दिलाएंगे। भगवान बजरंगबली की कृपा प्राप्त करनी है तो आपको लौंग का प्रयोग जरूर करना है, और ये भी मंगलवार की रात को। तो दोस्तों, मंगलवार की रात अगर आप लौंग का ये उपाय करते हैं तो आपका बड़े से बड़ा दुश्मन तो घुटने टेक ही देगा, साथ ही आपकी धन संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। हर प्रकार की समस्याओं से आपको मुक्ति मिलेगी। कोई भी परेशानी चल रही हो जीवन में, हनुमान जी का स्मरण करें और लौंग अर्पित कर दे हनुमान जी के चरण में, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और अगर दुश्मन बार-बार परेशान कर रहा है तो दो लौंग हनुमान जी के चरण में रखकर साथ ही अपने पास भी रख दे, तो शत्रु परेशान करना बंद कर देंगे। तो दोस्तों, ये लौंग का प्रयोग जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखिएगा जय बजरंगबली, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।